सब्सक्राइब कीजिए Gautam LIFEGYAN चैनल को और बेल आइकन को हिट कीजिए life यूजफुल ज्ञान सबसे पहले पाने के लिए। नमस्कार, मेरा नाम है Gautam, आप देख रहे हैं Gautam LIFEGYAN चैनल को। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम pf के बारे में बात करेंगे। तो हमारे आज का सवाल है कि pf क्या है, pf contribution कितना होता है और pf withdrawal कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला सवाल लेते हैं कि pf क्या है। तो फ्रेंड्स, pf क्या है? जब आप किसी कंपनी से जुड़ते हैं एज ए एम्प्लॉय, तो आपकी कंपनी को बोलते हैं एम्प्लॉयर। मतलब आप किसी कंपनी से जुड़ते हैं तो आपका रोल होता है एम्प्लॉय का और आप कंपनी का रोल होता है एम्प्लॉयर का, जिसने आपको काम दिया है। तो फ्रेंड्स, वो कंपनी आपको, अगर आप कॉन्ट्रैक्ट में हैं तो आपको ये तीन फैसिलिटीज़ पर मिल जाएंगी। तो पहली फैसिलिटी होगी आपकी, वो होगी pf, दूसरा ईएसआईसी और तीसरा ग्रेजुटी। pf की जो फैसिलिटी है हर कंपनी अपनी एम्प्लॉय को देती है। ईएसआईसी की फैसिलिटी में जो रिस्ट्रिक्शन है, 15,000 पहले ये था, तो 21,000 या उससे कम जिसकी सैलरी है उसको ये फैसिलिटी मिलती है ईएसआईसी की। और ग्रेजुटी, ग्रेजुटी बेसिकली इनाम है, मतलब उसको प्रोत्साहन राशि एक 5 साल के बाद एक प्रोत्साहन राशि उसको दी जाती है। आज तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे pf के बारे में। तो pf बेसिकली क्या है? pf का फुल फॉर्म होता है प्रोविडेंट फंड। प्रोविडेंट मतलब, प्रोविडेंट फंड मतलब भविष्य निधि। एक एम्प्लॉय जब किसी कंपनी में काम करता है तो एक पर्टिकुलर पीरियड तक वो अपनी सर्विस दे पाता है, जैसे 60 ईयर तक, मतलब 60 साल सीनियर सिटीजन होने तक ही वो किसी कंपनी में काम कर सकता है। जब वो काम करता है तो यही उसका पर्टिकुलर पीरियड है जब वो रिटायरमेंट लेता है। 60 के साल के बाद उसको रिटायरमेंट। एक एम्प्लॉय जो होता है उसके अपने घर के प्रति बहुत सारी रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। बच्चों की पढ़ाई, अगर कोई कज़ ब्रदर सिस्टर है तो उनके शादी का खर्चा, माँ बाप की दवाइयाँ, ऐसी जो परेशानियाँ होती है लगभग सबकी life में होती है। तो उसका जो इनकम जो है मेनली इन चीज़ों में खर्च हो जाता है। तो उस बहुत से लोगों के सामने ये दिक्कत आ जाती है कि अपने बुढ़ापे के लिए, अपने रिटायरमेंट के बाद के लिए कुछ कर नहीं पाते। तो इसी चीज़ को सिक्योर करने के लिए, आपका बुढ़ापा सिक्योर करने, करने के लिए कि आपको बुढ़ापे में किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े, आपका बुढ़ापा बहुत ईजिली से गुजर जाए, इसीलिए ये pf फैसिलिटीज़ कंपनी प्रोवाइड करती है। और इसका बाकायदा एक कानूनन एक्ट है जिसके अंतर्गत ये सब कुछ किया जाता है। तो ये जो कंपनी है गवर्नमेंट की तरफ से, इसको बोलते हैं ईपीएफओ। तो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ये जो कंपनी है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ये सारे कामकाज को देखती है। तो ये हमने जान लिया कि pf क्या है और pf क्यों कट किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन हमारा pf का कंट्रीब्यूशन। तो pf का कंट्रीब्यूशन जो है वो एक्चुअली टोटल हम करें तो 24% होता है, जिसपे 12% आपकी सैलरी से कट किया जाता है ओके, और वो ट्वेल्व परसेंट कैसे कैलकुलेट होता है? आपका बेसिक प्लस डीए, आपका बेसिक और प्लस डीए जो सैलरी होती है उस पर ट्वेल्व परसेंट आपका pf कट किया जाता है। उसके बाद जो ट्वेल्व परसेंट होता है वो ट्वेल्व परसेंट आपकी कंपनी पे करती है। अब वो जो आपकी कंपनी पे करती है वो डायरेक्ट ट्वेल्व परसेंट आपको एक जगह पर पे ना करके आपको दो जगह पे करती है। एक जो होता है आपकी pf Contribution को बढ़ा देता है और दूसरा पेंशन को। तो आपको कंपनी देती है three point six seven percent और बाकी का जो eight point three three percent है वो आपका जाता है पेंशन में। तो इस तरह आपकी कंपनी दो जगह आपको pf की फैसिलिटी, pf का कंट्रीब्यूशन। ओके, तो ये हो गया pf Contribution. अब pf withdrawal, फ्रेंड्स, तो pf जो withdrawal है इसको हम दो तरह से कर सकते हैं, ठीक है। एक तो काम करते हुए हम pf विड्रॉ कर सकते हैं और एक फुल एंड फाइनल, मतलब कंपनी से रिजाइन दे दिया, अलविदा कह दिया कंपनी को, तब हम ये pf का विड्रॉ कर सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं कि कैसे, क्या और क्या प्रोसेस है। तो काम करते हुए जो हम pf विड्रॉ करते हैं उसको बोलते हैं एडवांस pf withdrawal. इसके लिए आपको फॉर्म ऑनलाइन जाके फॉर्म 31 भरना होता है, लेकिन इसके लिए कुछ ज़रूरी बातें आप ध्यान रख लें। pf पोर्टल पर आपके एम्प्लॉयर द्वारा या फिर आप खुद भी केवाईसी अपडेट होना बहुत ज़रूरी है। अब केवाईसी मतलब क्या है? केवाईसी का फुल फॉर्म है नो योर कस्टमर्स, ठीक है। तो बेसिकली नो योर कस्टमर का मतलब क्या है यहाँ पर कि आपके आधार का डिटेल, आपका पैन कार्ड अकाउंट का डिटेल और आपका आधार कार्ड रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, ये सारी चीज़ें आपकी pf पोर्टल पर अपडेट होनी चाहिए। और दूसरी ज़रूरी बात, ये सारी चीज़ें आपके एम्प्लॉयर द्वारा सर्टिफाइड होनी चाहिए, तभी जाकर आप एलिजिबल होते हैं एडवांस pf withdrawal के लिए। अगर ये चीज़ें आपके आपने की रखी कर रखी है तो आप एडवांस pf withdrawal कर सकते हैं। जो दूसरे टाइप का pf withdrawal है उसको बोलते हैं full and final PF withdrawal या फिर pf सेटलमेंट। अगर आप किसी कंपनी को कंपनी को छोड़कर जा रहे हैं या फिर आपने रिज़ाइन दे दिया है, तब इस केस में आप pf अपना पूरा विड्रॉ कर सकते हैं या फिर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपको pf विड्रॉ करना है फुल्ली आपके लिए या फिर आपको ट्रांसफ़र करना है, तो दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए जानना कि आपका जो केवाईसी है अपडेटेड होना चाहिए, आपका केवाईसी आपके एम्प्लॉयर के थ्रू वेरीफाइड होना चाहिए, और दूसरी बात है कि आपका डेट ऑफ एग्जिट, मतलब आपने रिज़ाइन कब दिया है, ये डेट आपके pf पोर्टल पर मेंशन होनी चाहिए, तब जाकर आप कहीं आपका pf ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर विड्रॉ कर सकते हैं।